तो जब भी बात आती है assets की, तो assets हमारी दो तरीके से ही क्लासीफाइड की जाती है, एक होती है नॉन करंट, एक होती है करंट। नॉन करंट असेट वो assets होती हैं जो कंपनी अपने पास more than one accounting period के लिए अपने पास रखना चाहती है, और करंट असेट जिसे कंपनी उसी अकाउंटिंग पीरियड में कैश में कन्वर्ट करना चाहती है, ठीक है, तो वो होती है हमारी करंट असेट। और नॉन करंट जिसको company more than one accounting period के लिए अपने पास रखना चाहती है। तो अब इसको हम जो कंपनी balance sheet है हम उसके हिसाब से भी देखेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ना हम नॉन करंट लायबिलिटी को हम और अलग-अलग हम क्लासीफाइड कर सकते हैं, जैसे कि एक होती है हमारी फिक्स assets, तो पहले हम वो समझ लेते हैं। देखिए जो फिक्स assets होती है कंपनी हमें पता है ये लॉन्ग टर्म के लिए रखेगी, बट जो फिक्स assets होती है वो दो तरह की, एक होती है, एक होती है टेंजिबल, एक होती है इंटेंजिबल। टेंजिबल मतलब जिसको हम छू सकते हैं, जैसे बिल्डिंग हो गया, फर्नीचर हो गया, है ना, तो ये सारे जो assets होती हैं इन्हें हम बोलेंगे टेंजिबल assets. और इंटेंजिबल assets जिनको हम छू नहीं सकते, जैसे सॉफ्टवेयर, पेटेंट्स वगैरह, तो ये सारे होती है हमारी इंटेंजिबल assets. कंपनी यहाँ पे इन्होंने दे भी रखा है। फिक्स assets आर जैसे land, plant, machinery, vehicles, building. और इंटेंजिबल assets में जिनको हम, हम टच नहीं कर सकते हैं, मैंने आपको बता दिया, जैसे पेटेंट्स हो गया, ट्रेडमार्क हो गया, तो ये सारे हमारे क्या होते हैं, ये हमारी इंटेंजिबल assets होती हैं जिनको हम छू नहीं सकते। और हाँ, अब बारी आ गई डेप्रिसिएशन की। डेप्रिसिएशन जो मैंने आपको जब हम प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में पढ़ रहे थे तब मैंने आपको नहीं बताया था, है ना। तो होता ये है कि हमारी जितनी भी assets होती हैं ना, हम उस पर डेप्रिसिएशन चार्ज करते हैं। अब इसका मतलब समझते हैं। देखिए तो यहाँ पे मान लेते हैं कि हमारे पास ना एक मशीन है, अ, कुछ अलग टाइप की मशीन है, मान ये मशीन हमने ले ली। ये मशीन मैंने 2001 में, ये मशीन मैंने, अ, 2001 में ख़रीदी थी मैंने, कितने की, रुपीज़ वन लाख की। और इस मशीन को जब मैं जब मैं लेकर आ रहा था फैक्ट्री, तो उस पर करीब दस हज़ार रुपये खर्चा और, और हो गया था। और इसको इंस्टॉल वगैरह करवाया मशीन को, तो उस पर मान लेते हैं पाँच हज़ार का खर्चा और हो गया, ठीक है। तो अब आप मुझे बताइए कि इस मशीन की वैल्यू कितनी होगी। तो यहाँ पे मशीन की वैल्यू एक लाख रुपए नहीं होगी, यहाँ मशीन की वैल्यू होगी एक लाख पंद्रह हज़ार, एक लाख पंद्रह हज़ार, ठीक है। इतना समझ में आ गया। तो ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर हम, आ, हम क्या करते हैं, ये जो खर्चे होते हैं ना, इस टाइप के जो खर्चे होते हैं, ये जो खर्चे होते हैं ये हम मश-, हम अपनी असेट में ही ऐड बैक कर देते हैं, अगर हम असेट खरीद रहे हैं तब।
अब यानी कि ये मशीनरी की वैल्यू हो गई एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये। तो अब मैं ये जूम करूँगा कि हर साल इसकी वैल्यू कुछ ना कुछ कम हो जाएगी। कम क्यों होगी? जिस तरीके से अगर आप घर पे टीवी वगैरह लेकर आते हैं तो क्या होता है, तो उसकी वैल्यू कम हो जाती है ना हर साल। तो उसी तरीके से हम यहाँ पे अज्यूम कर रहे हैं कि ये तो पूरा घर बन जाएगा, ऐसे ले लेते हैं ना। उसी तरीके से हम ये जूम कर रहे हैं कि इस मशीन को या तो अगर मैं यूज़ करूँगा तब भी तो तब भी तो मेरा क्या हो रहा है, मतलब इसकी वैल्यू कम होगी ना। यूज़ करूँ ना करूँ, रखी रहे या फिर टेक्नोलॉजी आउटडेटेड हो जाए तब भी उसकी वैल्यू कम हो जाएगी। तो अब जितनी वैल्यू कम होगी उसे हम बोलेंगे डेप्रिसिएशन। उसे हम बोलेंगे क्या, उसे बोलेंगे हम डेप्रिसिएशन, ठीक है। तो यानी कि डेप्रिसिएशन का सिंपल से मीनिंग क्या है, fall in the value of asset, मतलब असेट की वैल्यू में जो कमी आती है उसे हम बोलते हैं डेप्रिसिएशन, ठीक है। तो डेप्रिसिएशन क्यों आ सकता है, क्योंकि हम उस, उस असेट को हम यूज़ कर रहे हैं, या फिर वो आउटडेटेड हो गई है, या फिर टाइम निकल गया है, या फिर हो सकता है कि आ, <clears throat> कुछ नई टेक्नोलॉजी आ गई है, या फिर वो ख़राब हो गई है ना। तो हम ये जूम करते हैं कि हर साल कुछ ना कुछ वैल्यू कम होगी, बट हमें कैसे पता चलेगा कि कितनी वैल्यू कम होगी, हमें कैसे पता चलेगा? तो उसके लिए बनाए गए हैं डेप्रिसिएशन मेथड, ठीक है, उसके लिए बनाए गए हैं डेप्रिसिएशन मेथड। तो डेप्रिसिएशन मेथड के थ्रू ही assets की वैल्यू कम की जाती है। तो डेप्रिसिएशन मेथड्स मतलब हैं तो करीब बारह तेरह, बट यूजुअली हम दो मेन मेथड यूज़ करते हैं। एक का नाम है एस एल एम, दूसरे का नाम है W D V. S L M और W D V. S L M का मतलब स्ट्रेट लाइन मेथड और डब्ल्यू डी वी मतलब रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड। तो अब इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है, ये कैलकुलेट कैसे होते हैं, देखिए एस एल एम में क्या होता है, अगर हम बात करें एस एल एम में, मशीनरी की वैल्यू थी एक लाख पंद्रह हज़ार और एस एल एम मेथड ये कहता है कि मान लेते हैं कि हर साल असेट की वैल्यू दस परसेंट से कम होगी हर साल। तो एस एल एम मेथड में क्या होगा कि अच्छा मैंने इसका निकाल लिया दस परसेंट, तो कितना आ गया एक हज़ार एक सौ, सॉरी ग्यारह हज़ार पाँच सौ आ गया, ठीक है, ग्यारह हज़ार पाँच सौ। तो हर साल इसकी वैल्यू ग्यारह हज़ार पाँच सौ कम हो जाएगी। तो ये आ जाएगा हमारे पास थ्री एंड सॉरी पंद्रह ग्यारह, कि इसकी वैल्यू हर साल ग्यारह हज़ार पाँच सौ से कम हो जाएगी। तो ये आ जाएगा हमारे पास ज़ीरो ज़ीरो फाइव और ठीक है, तो ये हमारे पास आ गया फोर, तो इसकी वैल्यू ग्यारह हज़ार पाँच सौ से कम हो जाएगी, यानी कि ज़ीरो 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 फाइव और ये हमारे पास आ गया थ्री ज़ीरो वन, ठीक है, यानी कि एक हज़ार तीन सौ, सॉरी एक हज़ार तीन हज़ार एक, सॉरी एक लाख तीन हज़ार पाँच सौ, ठीक है, सॉरी मिस्टेक हो गई। तो अब अगले साल भी ग्यारह हज़ार पाँच सौ से ही इसकी वैल्यू कम हो जाएगी, ग्यारह हज़ार पाँच सौ से ही इसकी वैल्यू कम हो जाएगी, ग्यारह हज़ार पाँच सौ, ग्यारह हज़ार पाँच सौ, ठीक है। तो एक टाइम पे क्या होगा, इसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। तो हम ये जूम करके चलेंगे कि हाँ कि उस साल इसकी आ, मतलब उस आ, उस साल ये कबाड़े के भाव बिक जाएगी या फिर ख़राब हो जाएगी। हर असेट की ना एक ना एक यूज़फुल लाइफ हम मान के चलते हैं, मतलब इतने साल तक ये यूज़ हो पाएगी, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं डब्ल्यू डी वी की। अब डब्ल्यू डी वी में क्या होता है कि यहाँ थोड़ा प्रोसीजर अलग होता है, यहाँ थोड़ा प्रोसीजर अलग होता है। क्यों? क्योंकि डब्ल्यू डी वी में हम डब्ल्यू डी वी में क्या होगा कि हाँ हर साल वैल्यू दस परसेंट से कम तो होगी, बट बट थोड़ा सा इसमें ट्विस्ट है। ट्विस्ट क्या है, आ, पहले यहाँ पे लिख देता हूँ मैं डब्ल्यू डी वी ताकि आपको थोड़ा समझ में आ जाए अच्छे से, है ना। W D V written down value method. तो अगर मैं फर्स्ट ईयर अगर मैं इसकी वैल्यू अगर मैं आ, मैं माइनस करता हूँ, ठीक है, यानी कि वो इतनी ग्यारह हज़ार पाँच सौ से माइनस होगी, तो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, यानी ग्यारह हज़ार वही ग्यारह हज़ार सॉरी एक लाख तीन हज़ार पाँच सौ। अब नेक्स्ट ईयर ग्यारह हज़ार पाँच सौ माइनस नहीं होगी। अब मैं इसका निकालूंगा, इसका निकालूंगा दस परसेंट, तो वो कितना जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारे पास एक हज़ार तीन सौ पचास, ठीक है। तो यानी एक हज़ार तीन सौ पचास रुपये में माइनस करूँगा, फिर माइनस होके फिर जो वैल्यू आएगी फिर उस, फिर, फिर उसका मुझे दस परसेंट निकालना पड़ेगा। तो इस तरीके से अगर आप कैलकुलेट करोगे ना तो आपको देखोगे तो डेप्रिसिएशन में आपको कुछ चेंजेस आपको मिलेंगे। तो इसीलिए बोला जाता है कि अगर कोई कंपनी डेप्रिसिएशन का मेथड अगर चेंज कर रही है तो वहाँ पर आप थोड़ा सा केयरफुल हो जाइए, ठीक है। अब डेप्रिसिएशन के और भी नाम होते हैं, एक होता है जैसे अमोर्टाइजेशन, आपने देखा होगा ना, हमने देखा था वहाँ पे लिखा था ना प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में डेप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन। तो अमोर्टाइजेशन वर्ड और डेप्रिसिएशन वर्ड में क्या डिफरेंस होता है? डिफरेंस ये होता है कि जब हम फिक्स असेट यानी किसी सॉलिड असेट पे जब हम उसकी वैल्यू कम करते हैं तो उसे हम नाम देते हैं डेप्रिसिएशन। बट कोई ऐसी असेट जिसको हम छू नहीं सकते, टच नहीं कर सकते, जब उसकी वैल्यू कम होती है तो उसे बोला जाता है अमोर्टाइजेशन। यानी सपोज it मेरे पास एक सॉफ्टवेयर हमने ख़रीदा था, उसकी वैल्यू थी एक लाख रुपए, और उस पर मान लेते हैं दस परसेंट डेप्रिसिएशन लगा रहे हैं, तो यानी कि दस हज़ार रुपये दस हज़ार रुपये वैल्यू कम हो जाएगी। तो दस हज़ार को हम डेप्रिसिएशन ना बोल के हम बोलेंगे अमोर्टाइजेशन, ठीक है। फिर एक आता है डिप्लीशन। डिप्लीशन वर्ड जो है वो भी एक तरीके से मतलब डेप्रिसिएशन और अमोर्टाइजेशन है, बट डिप्लीशन वर्ड यूज़ होता है नेचुरल रिसोर्सेज पे। फॉर एग्जांपल मेरे पास कोयले की खान है, ठीक है, अब उसमें से मैं मैं कोयला निकाल रहा हूँ, तो उस को उस कोयले खान की वैल्यू कम हो रही है ना, है ना, उसकी उस कोयले खान की वैल्यू कम हो रही है। तो अब जितनी वैल्यू कम होगी ना तो उस उस तो वहाँ पर फिर हम वर्ड यूज़ करेंगे डिप्लीशन, डिप्लीशन वर्ड हम यूज़ करेंगे। तो आई थिंक अब आपको डेप्रिसिएशन, अमोर्टाइजेशन और डिप्लीशन का मतलब समझ में आ गया होगा। अब हम ज़रा डेप्रिसिएशन को कंपनी की जो balance sheet है वहाँ पे देखते हैं, मतलब उसका जो नोट्स टू अकाउंट है ज़रा वहाँ पे देखते हैं। देखिए ये कंपनी की balance sheet है और यहाँ पर आपको पहले नज़र आ रहा होगा नॉन करंट लाइबिलिटी, और सबसे ऊपर दे रखा है हमको प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट। फिर यहाँ पे हमें नोट नंबर भी दे रखा है और फिर हमें बता रख उसी के नीचे बता रखा है कि हमारे पास इंटेंजिबल assets कितनी है। तो पहले हम प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट का जो नोट नंबर है पहले वो देख लेते हैं। तो देखिए ये रहा note number three property plant and equipment. अब यहाँ पे ना इसको ध्यान से समझिएगा, थोड़ा सा आपको कॉम्प्लिकेटेड लगेगा लेकिन है ईजी। अब यहाँ पे कंपनी के पास जो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है ना, अब उनका यहाँ पे नाम भी दे रखा है, ये देखिए ये सारी कंपनी की फिक्स assets हैं, ये देखिए सारे के सारे, ठीक है, सारी कंपनी के हैं फिक्स assets, इनके नाम दे रखे हैं। ये देखिए freehold office, civil and interior work, building free building freehold, ये सारी चीज़ें। तो जैसे एग्जांपल लेते हैं फ्री होल्ड ऑफिस का, ठीक है, तो बैलेंस एज एट अप्रैल फर्स्ट 2018, तो अगर हम 2018 मतलब एक अप्रैल 2018 पे देखें तो कम, तो इसका बैलेंस इतना था, ठीक है। और साल के दौरान मतलब 2019 के दौरान इन्होंने कुछ ख़रीदा नहीं, और फिर और यहाँ पे इन्होंने कुछ भी रिडक्शन वगैरह इन्होंने नहीं करी। फिर इकतीस मार्च 2019 को बैलेंस उतना ही रहेगा, और एक अप्रैल और एक अप्रैल 2019 को बैलेंस भी उतना ही दिखाई देगा, ठीक है। तो ये तो हो गया 2019 का क्लोजिंग बैलेंस और ये ओपनिंग बैलेंस। तो यानी कि अगर हम देखें तो हमारे अब तक इस जो फ्री होल्ड ऑफिस है, ठीक है, इसमें ना तो कंपनी ने कुछ ख़रीदा है, ठीक है, ना ही इन्होंने बेचा है। हाँ बेचा होगा, अगर जो कैश फ्लो स्टेटमेंट है वहाँ से हमको देखने को मिल जाएगा, बट यहाँ पे देखने पता चला कि नहीं बेचा। यानी कंपनी के पास 2018 में भी इतनी थी फ्री होल्ड ऑफिस, अभी भी इतना है। अब देखते हैं इस पर कितना डेप्रिसिएशन इन्होंने चार्ज करा है। देखिए यहाँ पे ना इन्होंने लिखा है एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन। तो एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन क्या होता है? होता यह है कि कई बार ऐसा होता है कि कंपनी ना डेप्रिसिएशन माइनस करके दिखाती है और कई बार कंपनी डेप्रिसिएशन माइनस करके नहीं दिखाती है, है ना।
अब देखिए, अब अगर कंपनी अगर माइनस माइनस करके नहीं दिखा रही है, मतलब क्या कर रही है कंपनी, उसको इकट्ठा कर रही है, जब उसको असेट को बेचेगी तभी वो माइनस कर देगी डायरेक्ट। बट यहाँ पर इन्होंने माइनस कर, माइनस करके दिखाया। देखिए अब मुझे ये पता करना हो कि कंपनी ने कितना डेप्रिसिएशन चार्ज करा है, तो देखिए अगर मैं बात करूँ एक अप्रैल 2018 को, तो कंपनी ने इतना डेप्रिसिएशन उन्होंने लगाया था उस टाइम, मतलब उस टाइम इतना बैलेंस था डेप्रिसिएशन का। अब तक मतलब अब तक इन्होंने इतना एक अप्रैल 2018 तक इन्होंने इतना डेप्रिसिएशन इन्होंने चार्ज कर लिया था फ्री फ्री होल्ड ऑफिस पे। फिर 2019 के दौरान इन्होंने इतना डेप्रिसिएशन लगाया है। तो अब यहाँ पर अगर मैं इन दोनों को प्लस कर देता हूँ, इन दोनों को प्लस कर देता हूँ, तो मेरे पास अमाउंट निकल के आएगा वन एट्टी पॉइंट फाइव नाइन। तो यानी कि दो हज़ार उन्नीस एक अप्रैल को बैलेंस हमारा इतना ही रहेगा। फिर 2020 के दौरान इन्होंने सेम डेप्रिसिएशन लगाया। देखिए यहाँ पर देखिए, यानी कि इन्होंने एस एल एम मेथड यूज़ करा है, समझ में आ रहा है, यानी इन्होंने एस एल एम मेथड यूज़ करा है इन्होंने। तो यानी कि अब इनका जो बैलेंस हो गया वो हो गया अराउंड 286.22। तो इतना डेप्रिसिएशन ये लो, ये लोग अब तक चार्ज कर चुके हैं, ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया। तो अब देखिए इस असेट की वैल्यू थी 6325। अब इसमें से अगर हम माइनस कर दें डेप्रिसिएशन, ठीक है, अगर हम इसमें से अगर हम माइनस कर देते हैं हमारा डेप्रिसिएशन, तो निकल के आएगा, तो तो हमारे पास अमाउंट आ जाएगा करीब छः हज़ार एक सौ चवालीस, छः हज़ार एक सौ चवालीस जो हमारा, सॉरी छः हज़ार एक सौ चवालीस नहीं, ये छः हज़ार उनतालीस, छः हज़ार उनतालीस। अगर ये हम ये पूरा नेट अकाउंट अमाउंट अगर इसमें से माइनस कर देते हैं तो देखिए, ठीक है। तो उसी हिसाब से आप अलग-अलग assets की आप देख सकते हो, उनका बैलेंस इतना है और जो उस पर डेप्रिसिएशन चार्ज हुआ है, ये रहा बैलेंस, ये रहा टोटल, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास नेट अमाउंट। तो अब हर एसेट का आप डेप्रिसिएशन हम देख सकते हो कि इन्होंने कितना कितना डेप्रिसिएशन उन्होंने चार्ज करा है। तो इसे ही बोला जाता है नेट अमाउंट बोला जाता है इसको, ठीक है। ये जो हमारा है इसे बोला जाता है नेट अमाउंट। देखिए ये नेट ब्लॉक, ठीक है, ये नेट ब्लॉक का मतलब क्या है, जो असेट का जो नेट अमाउंट है वो कितना, डेप्रिसिएशन वगैरह माइनस करने के बाद, तो उसको ऐसे कैलकुलेट किया जाता है, gross block minus accumulated depreciation. तो ग्रॉस ब्लॉक क्या हो गया, ग्रॉस ब्लॉक हमारा हो गया ये, और ये रहा हमारा नेट अमाउंट।
तो एक बार जिसकी डेफिनेशन वो पढ़ लेते हैं। तो देखिए डेप्रिसिएशन सिंबल मतलब है fall in the value of asset. अब ये हमारा क्या होता है, ये एक तरीके हमारा नॉन कैश एक्सपेंस होता है। नॉन कैश एक्सपेंस मतलब खर्चा भी हो गया लेकिन हमने कैश भी नहीं दिया। तो ये जो खर्चा होता है ये हमारा इसीलिए प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में हम उसको शो करते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में हम शो करते हैं। हाँ, ये balance sheet में भी आपको नज़र आएगा। Balance sheet में आपको कैसे नज़र आएगा कि असेट की वैल्यू दे रखी है और वहाँ से डेप्रिसिएशन उन्होंने माइनस करके दिखा रखा है, ठीक है। बस balance sheet में हम पूरा असेट का नेट अमाउंट लिखते हैं, वहाँ पर डेप्रिसिएशन अगर आपको पता करना है तो कंपनी का नोट्स टू अकाउंट आप देख सकते हो, जैसे कि अभी हम, हमने अभी देखा था। तो अगर कोई अगर सबसे पूछे कि ग्रॉस ब्लॉक क्या होता है, तो ग्रॉस ब्लॉक का सिंपल मतलब है कि सपोज हमने अगर एक लाख की मशीनरी अगर हमने खरीदी है तो यानी कि एक लाख रुपये क्या हो गया, ग्रॉस ब्लॉक हो गया। अब उसमें तो दस हज़ार हमने डेप्रिसिएशन माइनस करा तो यानी कि नब्बे हज़ार आ गया, तो नब्बे हज़ार क्या हो गया हमारा नेट ब्लॉक हो गया। अब इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है वो है वर्क कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस। अब तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि वो कैपिटल जो कि अभी हमारी प्रोग्रेस में है, ठीक है, मतलब उसका अभी हमने पूरे तरीके से यूज़ भी नहीं करा है। फॉर एग्जांपल जैसे एक बिल्डिंग बन रही है, बन रही है, अभी वो रेडी नहीं है, तो उसको हम बोल सकते हैं बिल्डिंग अंडर कंस्ट्रक्शन, ठीक है, या फिर जैसे मशीनरी अंडर असेंबली, ठीक है, मशीनरी भी असेंबल हो रही है। तो इस टाइप के, तो इस टाइप को हम बोलते हैं वर्क कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस, मतलब कैपिटल भी है लेकिन ये वर्क इन प्रोग्रेस है, ठीक है। तो कई बार आपको ये balance sheet में नज़र आएगा, कई बार आपको ये balance sheet में नज़र नहीं आएगा। हाँ, अब यहाँ पर हम समझते हैं इन्वेंट्री। इन्वेंट्री तो आपको वहीं मिलेगी जहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग वगैरह हो रही होगी। आपको अब कोई बिजनेस सर्विस प्रोवाइड कराता है तो वहाँ पे आपको तो इन्वेंट्री देखने को मिलेगी नहीं। तो इन्वेंट्री का सिंपल सा मतलब क्या है कि कंपनी का जो मेन प्रोडक्ट है वो अब हो सकता है कि वो पूरी तरीके से बन गया हो, या फिर मतलब या फिर बन गया है फिर रखा हुआ है, या फिर कंपनी जो रॉ मटेरियल बस हुई है। मतलब इन्वेंट्री को चाहो तो आप तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हो। पहला तो हमारा हो गया रॉ मटेरियल, जैसे अगर मैं पैंट शर्ट अगर मैं बना के बेचता हूँ तो यानी कि पैंट शर्ट का कपड़ा क्या होगा रॉ मटेरियल, तो वो भी मेरे लिए इन्वेंट्री है। अब वो बन रहा है, मतलब वो आधा बना है और आधा नहीं बना है, तो उसे आप बोल सकते हो वर्क की इन प्रोग्रेस, मतलब इन्वेंट्री के सेक्शन में लिखा हुआ आ जाएगा नोट्स टू अकाउंट में वर्क इन प्रोग्रेस, ठीक है। फिर एक होता है एकदम रेडी माल है तो उसे बोलेंगे फिनिश्ड, ठीक है, फिनिश्ड गुड्स। तो इन्वेंट्री को आप तीन कैटेगरी में आप डिवाइड कर सकते हो।
फिर ट्रेड रिसीवेबल, ट्रेड रिसीवेबल को आप दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हो, उन दो कैटेगरी को ऐड करके बनता है ट्रेड रिसीवेबल्स। अब वो दो, दो कैटेगरी कौन सी होती हैं, एक होता है हमारा डेटर और एक होता है हमारा बिल्स रिसीवेबल, बिल्स रिसीवेबल, ठीक है। अब दोनों में डिफरेंस क्या होता है? डिफरेंस ये होता है कि अब देखिए पैसा तो दोनों से हमें लेना है, ये दोनों वो लोग हैं जिनसे हमें पैसा लेना है, उस इनको हमने कुछ उधार में माल बेचा है, इन लोगों ने वादा किया कि हम आपको पेमेंट कर देंगे, बट इस डेटर वाले पे ना हमें भरोसा, हमने कहा ठीक है भाई यार दो पे कर दो दो, दो महीने बाद। बिल्स पे, बिल्स रिसीवेबल वाले पे भरोसा नहीं है, तो इसको ऐसे समझिए कि आपका दोस्त है, ठीक है, दो दोस्त हैं, एक पे भरोसा है तो आपने बोला ठीक है यार दे दो दो महीने बाद पैसे, एक पे भरोसा नहीं है तो आपने क्या करा उससे एग्रीमेंट लिखवा लिया कि तू इतनी तारीख को अगर पे नहीं करेगा तो, तो तेरे ऊपर ये, तो, तो ये ये केसेस हो सकते हैं, ठीक है, मतलब कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होती है ना, आपने वो लिखवा लिया आपने। तो उसी तरीके से आपने क्या करा, तो उससे आप bills of exchange, bills of exchange भी आप लिखवा सकते हो। बिल्स ऑफ एक्सचेंज एक तरह का डॉक्यूमेंट होता है, अगर आपने ट्रेड पेबल वाली अगर वीडियो देख रखी है तो आपको याद होगा कि बिल्स ऑफ एक्सचेंज क्या होता है, एक, एक डॉक्यूमेंट होता है जिसपे अब वो सामने लिख के देगा हाँ भाई ठीक है मैं इस बंदे को मैं पेमेंट कर दूंगा दो महीने बाद, ठीक है, दो महीने बाद पेमेंट कर दूंगा। और अब बिल्स ऑफ एक्सचेंज देखिए एक तरीके से मतलब, मतलब ऐसा कोई छोटा मोटा डॉक्यूमेंट नहीं होता, उसकी वैल्यू है। आप चाहो तो जैसे अगर आपको पैसे ज़रूरत है तो आप बैंक में जाकर उसको कैश भी करवा सकते हो, ठीक है, बट ये है कि हाँ कुछ चार्जेस लगेंगे वहाँ पर, और अगर पेमेंट नहीं करोगे तो फिर केसेस भी होते हैं अच्छे खासे, मतलब काफ़ी ब्रॉड टॉपिक है, <clears throat> तो अभी तो बस आप इतना समझ लीजिए। तो दोनों से पैसा लेना है तो इन दोनों को जब हम ऐड करते हैं तो बन जाता है हमारा ट्रेड रिसीवेबल्स, ठीक है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स, तो इसका मतलब क्या है कि इसके अंदर वो सारे आइटम्स होंगे जो या तो हमारे प्योर कैश होंगे या फिर कुछ ऐसी चीज़ें जो कि कैश के बराबर होंगी, मतलब कैश की जितनी आ, उनकी लिक्विडिटी होगी। अब मेरे मतलब क्या है समझिए, आपके पास दो चीज़ें हैं, गोल्ड है आपका और कोई बिल्डिंग है, दो में, इन दोनों में से किस चीज़ को बेचने में कम टाइम लगेगा? ऑब्वियसली गोल्ड है ना, गोल्ड जल्दी बिक जाएगा। तो वही मैं, वही मैं कह रहा हूँ कि आ, क्या कैश इक्विवेलेंट का मतलब ऐसी चीज़ जो ऑलमोस्ट कैश के इक्वल हो, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें आती हैं हमारी कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स में। और short term loans and advances मतलब कि अब देखिए अगर ये असेट सेक्शन में आ रहा है, short term loans and advances मतलब हमने लिया नहीं किसी से लोन, हमने किसी को लोन दिया है। और अदर करंट असेट में तो मतलब बाकी जो assets होती हैं वो आ, आ सकती हैं। और अगर आपको एसेट कैलकुलेट करनी है तो आप share holders fund plus liabilities आप ऐड कर दीजिए तो आपको असेट मिल जाएगी। अब ज़रा इसको ना हम अपनी जो balance sheet है ज़रा उस पर देख लेते हैं, ठीक है। पहले मैं देख लेता हूँ क्या कोई टॉपिक रह गया है, नहीं तो पहले अब हम ज़रा अपनी जो balance sheet है वो देख लेते हैं।
देखिए ये रही हमारी नॉन करंट असेट और ये रही हमारी करंट असेट। देखिए यहाँ पर आपको सिर्फ दो ही सेक्शन देखने को मिल रहा है और इक्विटी लाइबिलिटी में तीन थे, इक्विटी था, फिर नॉन करंट लाइबिलिटी, फिर लाइबिलिटी। तो यहाँ पे हमने ये प्लांट एंड मशीनरी, प्लांट और ये प्रॉपर्टी वाला तो देख लिया। इंटेंजिबल assets का नोट नंबर भी देख लेते हैं। और फाइनेंशियल असेट जहाँ भी आ जाए तो समझ जाना कि कंपनी ने कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट कर रखी है। अब या तो वो सिक्योरिटी हो सकता है, तो बॉन्ड वगैरह हो सकता है, तो डिबेंचर वगैरह, ये सारी चीज़ें नहीं पता हैं तो आप, आप बेसिक्स ऑफ स्टॉक मार्केट की वीडियो आप देख लीजिए, या फिर अभी मैंने securities and securities operation and risk management, ये एक NISM का एक सर्टिफिकेशन प्रोग्राम है, तो उसकी मैंने वीडियोज़ डाली हैं, आप वो देख सकते हैं, ठीक है। तो ये डिबेंचर वगैरह क्या होती हैं, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। तो इंटेंजिबल assets का नोट नंबर देख लेते हैं। और फाइनेंशियल assets कंपनी ने कुछ इन्वेस्टमेंट कर रखी हैं, कुछ लोन वगैरह भी दे रखे हैं कंपनी ने, और डेफर्ड टैक्स असेट भी है कंपनी के पास। तो डेफर्ड टैक्स असेट का मतलब क्या है कि जब कंपनी ने कैलकुलेट करा तो उनका इनकम टैक्स बैठा था एक लाख पचास हज़ार, कंपनी ने पे कर दिया। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने कैलकुलेट करा तो पता चला कि वो एक लाख है, तो कंपनी ने ज़्यादा पे कर दिया। तो नेक्स्ट ईयर क्या करेगी कंपनी, कंपनी वो कम पे करेगी। तो अब हम जो कंपनी की जो नॉन करंट असेट है और जो करंट असेट है वो देखने वाले हैं balance sheet में, ठीक है। तो ये रही कंपनी की नॉन करंट असेट, ये रही कंपनी की करंट असेट। तो नॉन करंट असेट में हमें क्या क्या देखना चाहिए, एक तो हमें देखना चाहिए property plant and equipment company के पास कितने हैं और टेंजिबल assets, प्लस ये हमें, हमें ये देखना ज़रूरी है कि कंपनी के पास कितना कैश इन कैश, प्लस हमें ये देखना ज़रूरी है कि कंपनी के पास कितना कैश इन कैश इक्विवेलेंट है, मतलब कि प्योर कैश और ऐसी चीज़ें जो कैश के बराबर है और ट्रेड रिसीवेबल। और हाँ, एक जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वही इन्वेस्टमेंट, कि कंपनी ने इन्वेस्टमेंट कहाँ कर रखी है, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म, और उसकी एक्चुअल में भी मार्केट वैल्यू क्या है। अब मेरे कहने का मतलब क्या है, देखिए कंपनी ने मान ली, मान लेते हैं कि इन्वेस्टमेंट कर रखी है किसी कंपनी में, तो अब होता यह है कि मान लेते अगर कंपनी ने दस लाख रुपए इन्वेस्ट कर रखे हैं किसी कंपनी में या फिर किसी भी चीज़ में, तो balance sheet में वो दस लाख ही शो होंगे, बट हो सकता है कि उसकी मार्केट वैल्यू बढ़ गई हो, है ना। अब कंपनी इन्वेस्ट कर रहे हैं तो सिंपल बात हो सकता है बढ़ गई हो फिर कम हो गई हो। तो हमें ये देखना ज़रूरी कि कंपनी पैसा कहाँ इन्वेस्ट कर रखा है और क्या उसकी मार्केट वैल्यू बढ़ी है फिर नहीं। अगर बढ़ी है तो फिर बहुत अच्छी बात है, क्योंकि फिर इससे क्या होगा कि कंपनी के पास इनफ असेट है, ठीक है। और अगर कंपनी के ऊपर डेट नहीं है तो फिर ये और भी अच्छी बात है, ठीक है। क्योंकि देखिए अब कंपनी के पास असेट ज़्यादा है और डेट है ही नहीं, तो यानी कि अब कंपनी के कंपनी अपने आप को सस्टेन कर पाएगी और सिचुएशंस में भी, ठीक है।
तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, मतलब कंपनी के पास कितने प्रॉपर्टी है, प्लांट है, इक्विपमेंट है, इधर इधर हमने देख लिया। इंटेंजिबल assets यानी सॉफ्टवेयर वगैरह, सॉफ्टवेयर कॉपीराइट। फाइनेंशियल assets यानी कंपनी ने किन किन जगह पे इन्वेस्टमेंट कर रखी है, यानी कि स्टॉक मार्केट, म्यूचुअल फंड या फिर बाकी बाकी चीज़ों में, डिबेंचर वगैरह में, ठीक है। तो वो हमारी फाइनेंशियल assets होती हैं। अगर अगर कंपनी ने रियल एस्टेट अगर बाय कर रखा तो मतलब वो तो यहीं पे आ जाएगा वो। और डेफर्ड टैक्स असेट पे तो ना हमें ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, नॉन करंट टैक्स पे और अदर करंट असेट और अदर assets ये आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये इस तो ये वाला सेक्शन तो हमने कवर कर लिया है। टेंजिबल और टेंजिबल असेट भी हमने देख लिए है। फाइनेंशियल असेट एक बार हम देख लेते हैं, ठीक है। तो ये रही कंपनी की टेंजिबल assets, ये सारी सारी कंपनी की टेंजिबल assets हैं उस पर। और यहाँ पर भी हमने इस पर और डेप्रिसिएशन, सॉरी देखिए इंटेंजिबल assets है तो डेप्रिसिएशन लगेगा, अमोर्टाइजेशन लगेगा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ ना एक्यूमुलेटेड अमोर्टाइजेशन। तो कंपनी ने जो टोटल जो उन्होंने चार्ज करा है डेप्रिसिएशन वो ये रहा। दो हज़ार उन्नीस की बात करते हैं तो ये रहा करीब, ठीक है, नहीं 2020 ही ना, 2020 में ये रहा चार सौ तीन, चार सौ तीन लाख रुपए, ठीक है। और देखिए अब इनकी जो इंटेंजिबल assets है उनकी वैल्यू इतनी थी और इसमें से माइनस हो गया है और इतना अमाउंट, तो यानी कि अब कंपनी जो टेंजिबल assets है वो इतनी है टू एट्टी थ्री लाख। और ये रही कंपनी की इन्वेस्टमेंट। देखिए यहाँ पर कंपनी की दोनों इन्वेस्टमेंट दे रखी है। अ, तो ये रही कंपनी की इन्वेस्टमेंट, कंपनी ने कहाँ का इन्वेस्टमेंट कर रखी है। तो एक Belapur railway station commercial company limited है, ठीक है, उसमें इन्वेस्टमेंट कर रखी है, है ना। और national e governance and services limited यानी एन ई एस एल में उन्होंने इन्वेस्टमेंट कर रखी है, ठीक है। तो इसमें भी होल्डिंग है इसकी। और, और हाँ बस बाकी तो और कुछ नहीं है। और, और ये भी उसी का पार्ट है, ठीक है, जो हमारी इन्वेस्टमेंट उसी का ही पार्ट है ये। और फिर नोट नंबर सिक्स में दे रखा लोन्स। तो लोन्स कंपनी की जो नॉन करंट हैं और करंट हैं वो ये है। देखिए यहाँ पे ना सिक्योर्ड और सिक्योर्ड लिखा हुआ है, सॉरी सिक्योर्ड नहीं अनसिक्योर्ड लिखा हुआ है। तो अनसिक्योर्ड लोन का मतलब क्या होता है? देखिए अनसिक्योर्ड का लोन का मतलब ये है कि मैंने किसी को लोन दिया, सपोज इट ये मान लेते हैं कंपनी है, कंपनी को ये हूँ मैं, ठीक है, मैंने कंपनी को लोन लिया, लोन दिया एक लाख रुपए का, और वो लोन है अनसिक्योर्ड। अनसिक्योर्ड का मतलब कि अगर कंपनी अगर डूब जाती है फिर बंद हो जाती है तो मुझे कुछ मिलने वाला है नहीं। और सिक्योर्ड लोन में क्या होता है कि कंपनी, अब जैसे मैंने कंपनी को एक लाख रुपए दिए तो तो कंपनी उसके बदले में अपनी कोई ना कोई असेट ना, कोई ना कोई असेट मेरे लिए बचा के रखेगी। मतलब अब देखिए सिंपल बात है, अगर कंपनी बंद भी हो जाती है तो उनके पास कोई ना कोई कोई ना कोई तो असेट होगी। तो जब जब कंपनी बंद हो जाएगी तो वो असेट बेच के पहले पैसा मुझे दिया जाएगा, क्योंकि मेरा जो लोन है ना वो सिक्योर्ड है। तो देखिए जो हमें नोट नंबर दे रखा था छः ना, वो किसमें है, वो हमारी असेट में है, ठीक है। ये देखिए ये रहा ना नोट नंबर सिक्स, तो यानी कि वो लोन हमने दिया है और वो लोन अनसिक्योर्ड है, ये थोड़ी सी बुरी बात है, ठीक है। बट यहाँ पर एक प्लस चीज़ ये है कि जो अनसिक्योर्ड लोन है, ठीक है, वो थोड़ा कम है। सॉरी अनसिक्योर्ड लोन तो यहाँ पे नहीं है, ये रहा लोन टू स्टाफ, स्टाफ को लोन दे रखा है इतना, अच्छा ठीक है, लोन को स्टाफ को लोन दे रखा है इतना, तो कम ही है तो ठीक है। और अदर फाइनेंशियल एसेट में देखें तो हम तो हमारे पास सन्ड्री डिपॉजिट्स हैं इतनी है, bank balance in deposit accounts, ठीक है, अक्रूड इंटरेस्ट, कंपनी को इंटरेस्ट वगैरह इस पर इतना मिला है, ठीक है। और करंट में देखें तो अदर रिसीवेबल और सन्ड्री डिपॉजिट्स, मतलब कंपनी ने कहीं ना कहीं पैसा अपने इन्होंने डिपॉजिट कर रखा है, ठीक है, बट वो अनसिक्योर्ड है। हाँ, यहाँ पर अगर हम नोट नंबर नाइन में देखते हैं तो, तो हमें दे रखा है income tax asset and liabilities. तो नॉन करंट टैक्स असेट है हमारे पास, मतलब नॉन करंट टैक्स असेट मतलब ये हमारी असेट है, हमने एडवांस पे कर दिया हमने, ठीक है, nine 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 hundred twenty four lakh इतना अमाउंट हमने पहले हमने ज़्यादा पे कर दिया। और उसके कंपेयर में अगर लाइबिलिटी देखें तो कम है, मतलब इनकम टैक्स पेबल जो हमको पे करना है तो वो कम है। और अदर assets में देखें तो यहाँ पे हमारे पास cap capital advances, prepaid expenses, prepaid expenses मतलब कुछ ऐसे एक्सपेंसेस हैं जिनके लिए हमने पेमेंट पहले कर दी है, उनका हमने यूज़ नहीं करा अभी तक। जैसे आप अपना बिजली बिल पे करते हो ना, सॉरी वो तो नहीं, वो तो पोस्ट पेड हो गया। जैसे आप अपने मोबाइल का रिचार्ज कराते हो, आप सर्विस बाद में यूज़ करते हो बट पेमेंट आपको पहले करनी पड़ती है। हाँ, कुछ पोस्ट कुछ पोस्ट पेड भी होते हैं। हाँ, अब बात करते हैं ट्रेड रिसीवेबल की। तो ट्रेड रिसीवेबल मैंने आपको बता दिया था कि हमने किसी को माल बेचा है उधार में, हमें उससे पैसा लेना है, तो हो सकता है कि हमने उसे बिल्स बिल्स ऑफ एक्सचेंज लिया हो, हो सकता है हमने, ठीक है, या हो सकता है हमने ना लिया हो, हमने कहा ठीक है भाई बाद में पेमेंट कर देना आराम से। तो ये हमारे पास टोटल है two hundred sorry two thousand six hundred two lakh, but as compare to last year तो ये थोड़ा सा बढ़ गए हैं।
और ये रहा कंपनी का cash and cash equivalents and other bank balance, ठीक है। तो ये कंपनी के पास मेरे ख्याल हिसाब से ठीक है, और बट लास्ट ईयर थोड़ा सा कम हो गया ये। तो कंपनी का अगर बैंक बैलेंस वगैरह आपको चेक करना तो आप यहाँ से आप चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर हमने कंपनी के जो नॉन करंट असेट थी वो हमने उसके नोट्स अकाउंट देख लिए और करंट assets के भी देख लिए। अब ध्यान रहे, अब इसमें हमें किन किन चीज़ों पर ध्यान देना है। एक तो जो उनकी जो कंपनी की फिक्स assets है उस पर और इंटेंजिबल assets पे, प्लस कंपनी ने कहाँ इन्वेस्टमेंट कर रखी है, ठीक है, और किन किन लोगों को लोन दे रखा है, ये हमें देखना ज़रूरी है। सेम एज जो हमारी करंट असेट है उसमें भी, ठीक है, इन्वेस्टमेंट हमारी कितनी है, ट्रेड रिसीवेबल, और मोस्ट इंपॉर्टेंट कि हमारे पास कितना कैश है, ठीक है, और शॉर्ट टर्म लोन हमने किस किस को दे रखा है, ये देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि किन किन लोगों को लोन दे रखा है, और प्लस इन्वेस्टमेंट। अब देखिए जो भी चीज़ें हमने अभी पढ़ी, ठीक है, हमने चाहे प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट देखा हो, चाहे हमने balance sheet देखी हो, कहीं ना कहीं ना वो एक दूसरे से लिंक होती है। मतलब अब समझिए, जैसे अगर हम बात करें आ, हमें सेल्स, ठीक है, ऑपरेट revenuefromoperation, ठीक है, वो अगर हमें चेक करना हो, ठीक है, हमारे balance sheet में, तो हमें पता चलेगा वो रिसीवेबल्स एंड कैश बैलेंस है। अब मेरे कहने का मतलब क्या समझिए, मैंने एक लाख का माल बेचा, मैंने एक लाख का माल बेचा, मैंने बेच तो दिया, ठीक है, लेकिन उसमें से कितना मेरा अमाउंट कैश में कन्वर्ट हुआ मुझे कैसे पता चलेगा? तो जैसे कि मुझे पता है कि जो ट्रेड रिसीवेबल्स होता है, ट्रेड रिसीवेबल्स हमें क्या बताता है कि हमने कितना माल उधार में बेचा है, है ना। तो अगर माल और, और वो कब तक रिसीव होगा, तो सपोज that मान लेते हैं कि मैंने एक लाख का माल बेचा है, उसमें अस्सी हज़ार तो मेरा सिर्फ रिसीवेबल रिसीवेबल है और बीस हज़ार मेरा सिर्फ कैश है। तो माल तो एक लाख का बिका है, बट जो मेरे पास जो कैश आया वो तो कम आया ना, तो थोड़ी सी ये दिक्कत देने वाली बात है ना, ठीक है। जैसे कि अब मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए अब कंपनी का यहाँ पे अगर हम देखें इस तरफ, तो revenuefromoperation कितना है, बाईस हज़ार पाँच सौ पाँच लाख, ठीक है। बट अगर मैं कंपनी के रिसीवेबल देखूँ, कहाँ गए कंपनी के रिसीवेबल, ये देखिए ये रहे कंपनी के ट्रेड रिसीवेबल कितने हैं, दो हज़ार, दो हज़ार छः सौ दो लाख। तो यानी कि मैंने बाईस हज़ार का मैंने आ, करीब बाईस हज़ार का मैंने माल बेचा है और उसमें से दो हज़ार छः सौ दो लाख का पैसा नहीं है, मतलब बाईस हज़ार लाख का मैंने माल बेचा लेकिन उसमें से दो हज़ार छः सौ दो लाख का मे-, मेरी पेमेंट अभी नहीं आई है, ठीक है। तो इतना चलता है, ठीक है, इतना तो चलेगा।
उसी तरीके से जो हमारा ऑपरेटिंग एक्सपेंस होता है, ठीक है, वो हमको दिखाई देगा कंपनी के इन्वेंट्री और ट्रेड पेबल से, ठीक है। अब देखिए, अब ऑपरेटिंग एक्सपेंस का मतलब क्या है कि जो हमारे मेन बिजनेस का एक्सपेंस है, तो अब मुझे देखना ज़रूरी कि क्या मैंने सारा पैसा पे कर दिया और, और इन्वेंट्री मेरे पास कितना है। अब ऑपरेटिंग एक्सपेंस का मतलब क्या है, मतलब मेरा माल बनाने में कितना खर्चा आया। माल बनाने में मेरा खर्चा आया अस्सी हज़ार रुपये का, है ना। तो वो अस्सी हज़ार में या तो मैंने सारी सारी पेमेंट कर दी होगी या फिर कुछ पेमेंट नहीं करी होगी। और ये, और ये जो अस्सी हज़ार है इतने की मेरी, मेरी जो इन्वेंट्री वो बनी होगी, ठीक है। तो ज़रा हम देखते हैं ऑपरेटिंग एक्सपेंस और कंपनी की जो इन्वेंट्री वगैरह है और ट्रेड पेबल्स। देखिए अब ये जो कंपनी है वो, वो प्रोवाइड कराती है सर्विस, तो वो इन्वेंट्री तुमको देखने नहीं मिलेगी, तो हमें बस ट्रेड पेबल हमें चेक करना पड़ेगा। तो कंपनी का जो ऑपरेटिंग एक्सपेंस है वो ये रहा, करीब है चौदह हज़ार सात सौ अस्सी लाख, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम देखें कंपनी के पेबल्स नीचे नज़र आएंगे, पेबल्स ये रहे, कहाँ गया, ये रहे ट्रेड पेबल्स, ठीक है। ये ट्रेड पेबल्स में पूरा अमाउंट है, ये, ये कहाँ तक है ये पूरा ये, ठीक है। तो ये मान लेते हैं करीब हमारे बारह सौ लाख हैं, ठीक है, बारह सौ लाख, बारह सौ लाख। और यानी हमारा खर्चा हुआ है दो हज़ार, दो हज़ार नौ सौ बहत्तर रुपये का, ठीक है। और हमने उसमें से लगभग अभी हमें बारह बारह सौ लाख हमें अभी अभी पे करना है, ठीक है, पेबल्स हैं इतना हमारा, तो वो तो हम पे कर देंगे क्योंकि हमारे पास करंट असेट अच्छी खासी है। देखिए ना, करंट असेट हमारे पास अच्छी खासी है, देखिए करीब हमारे पास forty eight thousand three hundred seventy three की तो हमारे पास करंट असेट है। उसके बाद अब प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में हमें डेप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन देखने को मिलता है, तो वो हम balance sheet में हम पता कर सकते हैं कि कितना है, ठीक है। वो दोनों बैलेंस मैच करेगा क्योंकि बैलेंस यहीं से तो निकला है। फिर कंपनी की अदर इनकम, मतलब कंपनी की अदर इनकम कहाँ से आएगी, जो उनकी इन्वेस्टमेंट है वहाँ से, या फिर उन्होंने कुछ बेचा होगा, मतलब कोई असेट बेची होगी, है ना, ठीक है। और कंपनी की फाइनेंस कॉस्ट का मतलब क्या है कि कंपनी ने कितना उधार ले रखा है, उस पर कितना उन्होंने इंटरेस्ट पे करा है। यानी कंपनी balance sheet में जो हमें डेट वगैरह हमें वो देखने को मिलेगा, और अब उस पर इन्होंने कंपनी ने कितना इंटरेस्ट पे करा है वो हमें कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट से। उसी तरीके से पैट, पैट मतलब क्या, नेट प्रॉफिट। जो नेट प्रॉफिट होता है वो शेयर होल्डर फंड में ऐड हो जाता है, शेयर होल्डर फंड में वो ऐड हो जाता है। क्योंकि सिंपल बात है, अगर मैंने एक लाख रुपये बिजनेस में लगाया है, बीस हज़ार का प्रॉफिट हुआ, तो यानी कि बीस हज़ार रुपये ऐड हो जाएगा ना। उस तरीके से अगर लॉस हुआ तो मेरे, मेरे शेयर होल्डर फंड में से लेस हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारी जो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट है वो कनेक्टेड है balance sheet से। नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे कैश फ्लो स्टेटमेंट के बारे में, ठीक है।